आज की इस वीडियो में हम क्लास टेंथ का आपका मैथ्स का चैप्टर नंबर थर्टीन है सरफेस एरियाज एंड वॉल्यूम्स। आज हम एक्सरसाइज नंबर थर्टीन पॉइंट टू का क्वेश्चन नंबर वन करने जा रहे हैं। क्वेश्चन है आपके सामने, a solid is in the shape of a cone standing on a hemisphere with both their radii being equal to 1 centimeter and the height of a cones is equal to its radius. Find volume of the solid in terms of pi. यहाँ पर आपको वॉल्यूम फाइंड करना है इन टर्म्स ऑफ पाई। और यहाँ पर आपको ये बोला गया है एक आपका solid बनेगा इन शेप ऑफ कोन। यहाँ पर आपका एक कोन है, यहाँ पर मैं कोन ड्रॉ कर लेता हूँ, ये आपका है कोन। अब यहाँ पर आपको ये बोला गया है स्टैंडिंग ऑन अ हेमिस्फीयर, यानी कि ये हेमिस्फीयर पे स्टैंड कर रहा है with both their radii being equal to 1 centimetre. इन दोनों की जो रेडियस है वो यहाँ पर सेम है, 1 सेंटीमीटर की है। अब यहाँ पर आपको आगे बोल रखा है and the height of the cones is equal to its radius. यहाँ पर आपको ये बोला गया है जो आपका यहाँ पर हाइट है, कोन की हाइट, इसकी ये जो आपकी हाइट है ये इसी की रेडियस के बराबर है, यानी कि ये 1 सेंटीमीटर है तो फिर ये भी 1 सेंटीमीटर है। हाइट जो है वो रेडियस के बराबर है और रेडियस है आपकी 1 सेंटीमीटर। तो फिर यहाँ पर हम लिख लेते हैं हाइट ऑफ कोन, ये हो जाएगा आपका 1 सेंटीमीटर, रेडियस ऑफ कोन ये हो जाएगा आपका 1 सेंटीमीटर। अब यहाँ पर आपको हेमिस्फीयर का जो आपकी रेडियस है वो भी सेम रहेगी, रेडियस ऑफ हेमिस्फीयर ये भी है आपकी 1 सेंटीमीटर। अब यहाँ पर आपको वॉल्यूम फाइंड करना है इन टर्म्स ऑफ पाई। चलिए सॉल्व करते हैं। यहाँ पर इन दोनों का अगर हम वॉल्यूम प्लस कर दें, कोन का और हेमिस्फीयर का, तो फिर आपका टोटल वॉल्यूम आ जाएगा। तो फिर यहाँ पर हम लिख लेते हैं टोटल वॉल्यूम ऑफ solid, ये हो जाएगा आपका volume of hemisphere plus volume of cone. Volume of hemisphere होता है आपका।
Two by three pi r cube और वॉल्यूम ऑफ़ कोन होता है आपका one by three pi r square h. अब यहाँ पर इसको हम सॉल्व करते हैं और याद रहे आपको आंसर पाई के टर्म्स में बताना है। तो फिर यहाँ पर से टू बाय थ्री इंटू में पाई इंटू में रेडियस का क्यूब यानी कि वन का क्यूब प्लस में one by three into pi into radius का स्क्वायर, रेडियस भी आपकी वन सेंटीमीटर है, वन का स्क्वायर और हाइट हाइट है आपकी वन सेंटीमीटर। अब यहाँ पर इसको मल्टीप्लाई करेंगे, आपका आ जाएगा two by three pi plus one by three pi. अब यहाँ पर बेस सेम है, इसको हम ऐड कर सकते हैं थ्री बाय ये हो जाएगा आपका टू पाई प्लस में ये आ जाएगा आपका पाई, यानी कि थ्री पाई बाय थ्री, यानी कि आपका आंसर आ गया पाई। तो फिर यही आपका आंसर हो जाएगा, क्योंकि आपको आंसर बताना था पाई के टर्म्स में, तो फिर ये आपका यहाँ पर आंसर हो गया। और यहाँ पर आप सभी यूनिट भी लिख देना, यूनिट चल रही थी आपकी सेंटीमीटर में, तो फिर यहाँ पर आपकी यूनिट हो जाएगी पाई सेंटीमीटर क्यूब, क्योंकि आपका वॉल्यूम है इसलिए सेंटीमीटर क्यूब लगाया, एरिया होता तो फिर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो फिर फाइनल आंसर आपका पाई सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा। तो फिर इस वीडियो में इतना ही, और बाकी वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो के लाइक का बटन जैसे दबा देना, और अगर आपने अभी तक हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो फिर आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ पर से हमारे telegram channel पर ज्वाइन हो सकते हैं, क्योंकि जितनी भी न्यू वीडियो आती है आपको वहाँ पर प्रोवाइड हो जाएगी। तो फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी के साथ, तब के लिए जय हिंद, जय भारत।